Welcome to my online class dear students. आज हम लोग बात करेंगे array. Java में array क्या होता है, array के बारे में हम लोग आज बात करेंगे, ठीक है। आ, पहला डेफिनेशन देखते हैं। Arrays are used to store multiple values in a single variable. Array use किया जाता है बहुत सारे वैल्यू को किसी एक सिंगल वेरिएबल में स्टोर करने के लिए। दूसरा डेफिनेशन देखते हैं। Array contains elements of a similar data type, यानी array जो होगा, वेरिएबल array हो जो होगा वो एक ही तरह का एलिमेंट को या एक ही तरह का डेटा टाइप को ही स्टोर करेगा। इसी को हम कहते हैं homogeneous data type, right. Array is a homogeneous data type या array is a homogeneous data structure, kind of data structure, ठीक है। फिर देखते हैं array in Java is index based. The first element of the array is stored at the zero index, second element is stored on first index and so on, ठीक है। तो ये जो है डेफिनेशन array की कि सिंगल, मल्टीपल वैल्यू जो होगा वो सिंग-, किसी भी सिंगल वेरिएबल में स्टोर होगा और array में जो होगा एक तरह का ही डेटा टाइप स्टोर किया जाएगा। इसी को हम कहेंगे होमोजीनियस डेटा टाइप, ठीक है। अब देखते हैं इसको थोड़ा सिंटैक्स के साथ, एक्सप्लेनेशन के साथ। उसके पहले हम देखते हैं array जो है, array को हम दो भाग में कैटेगराइज कर सकते हैं। एक होगा वन डायमेंशनल array और दूसरा होगा टू डायमेंशनल या फिर उससे ज्यादा होगा, ठीक है। आज हम बात करेंगे सिर्फ वन डायमेंशनल array के बारे में, ठीक है। तो वन डायमेंशनल array के लिए आ, सबसे पहले जो टॉपिक होगा, सबसे पहले जो पॉइंट होगा, array को क्रिएट कैसे करेंगे, that is creating an array. इसके लिए हमारे पास तीन स्टेप्स होंगे, declaring the array, creating memory locations, putting values into the memory locations, ठीक है। ये तीन स्टेप को जब हम लिखेंगे कि कैसे array को क्रिएट करेंगे, ये तीन स्टेप फॉलो किया जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं इसको, आ, डी-, सबसे पहले क्या हो जाएगा, क्रिएटिंग एन array हो जाएगा, उसमें तीन स्टेप्स हो गए। अब तीन स्टेप्स को एक एक करके हम देखते हैं। सबसे टॉप में क्या हमारे पास, आप देखें यहाँ पे डिक्लेरेशन ऑफ array, ठीक है। डिक्लेरेशन ऑफ array में हम क्या करेंगे, जो सिंटैक्स होगा उसका डेटा टाइप होगा सबसे पहले, उसके बाद array का नाम होगा और ये स्क्वायर ब्रैकेट होगा, राइट। फिर यहाँ डेटा टाइप, इसका दूसरा फॉर्मेट कैसे है, वो डेटा टाइप होगा और यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट होगा और फिर array का नाम होगा, राइट, सेमी कोलोन देके। इसको हम एग्जांपल में दिखाएँगे इंट नंबर, ये नंबर क्या हुआ, ये array का नाम हुआ, ये वेरिएबल हुआ और इस, इस, ये जो होगा स्क्वायर ब्रैकेट होगा। दूसरा एग्जाम्पल हमने फ्लोट से लिया, वेल, और ये हमारा स्क्वायर ब्रैकेट। और फिर इस टाइप का हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया, इस टाइप के एग्जाम्पल हमने लिया यहाँ पे इंट डेटा टाइप हुआ, स्क्वायर ब्रैकेट और फिर ये वेरिएबल का नाम, ठीक है। तो ये हुआ declare of the array, declaration of the array हो गया। अब इसको हम क्रिएट करेंगे।
क्रिएट करने के लिए क्या करेंगे, जो array का नाम था array नाम लिखेंगे इक्वल टू न्यू और ये फिर टाइप यानी कि डेटा टाइप फिर साइज डिफाइन करेंगे। Array का नाम हमने नंबर लिया था इक्वल टू न्यू और टाइप क्या लिया था हमने इंट और यहाँ पे साइज हमने क्या डिफाइन किया फाइव, यानी नंबर नाम का एक array डिक्लेयर हुआ जिसका साइज क्या होगा फाइव। दूसरा एग्जाम्पल हमने फ्लोट का वैल लिया था, val equal to, val equal to क्या हमने लिया न्यू फ्लोट और साइज क्या किया हमने इसका टेन किया। तो ये दो एग्जाम्पल्स हमने दिखाया है array को डिक्लेयर कैसे करते हैं और क्रिएट कैसे करते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम, इससे रिलेटेड एग्जाम्पल्स कुछ हैं। जैसे हमने यहाँ पे लिखा कि इंट नंबर, यानी ये हमारा array का नाम है इक्वल टू न्यू, यानी कि जो हम दो लाइन में करते थे क्रिएशन और डिक्लेरेशन उसको हम एक ही लाइन में कर सकते हैं डायरेक्ट इस तरीके से। डेटा टाइप लिखेंगे, array का नाम लिखेंगे इक्वल टू न्यू और यहाँ पे लिखेंगे हम डेटा टाइप और साइज डिफाइन करेंगे, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा एक्सप्लेन से एक्सप्लेन करते हैं यहाँ पे। जैसे ये array का नाम नंबर है तो नंबर अगर फर्स्ट लाइन में, देखिए पहले हम यहाँ ये वाला दिखाते हैं, ये वाला पहले फर्स्ट लाइन में यहाँ नंबर हो गया, ये नंबर क्या हो गया, ये हुआ डिक्लेयर हो गया, ठीक है। अब हम देखते हैं इसको ये वाला सेकंड लाइन, ये वाला यहाँ से number equal to new int five, यहाँ साइज डिफाइन कर दिए। अब ये जो नंबर नाम का वेरिएबल है ये पॉइंट करेगा इसको, इसमें कितना साइज था फाइव, तो one two three four five, चूँकि ये इंडेक्स बेस्ड होता है तो ये जीरो से शुरू होगा, zero one two three four, right, number of zero number of one, इस टाइप से हम इसको पढ़ेंगे। तो ये क्या हो गया, एक लाइन में भी हम इसको क्रिएट एंड डिक्लेयर कर सकते हैं। तो ये हमारा दो पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट में क्या था हमारा, इनिशियलाइजेशन ऑफ array, array को इनिशियलाइज करेंगे तो हम डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं, number of zero equal to thirty five, यानी एक जीरो पोजीशन में हम थर्टी फाइव वैल्यू डाल दिए, या वैल्यू के वैल के फर्स्ट पोजीशन में यानी कि वन पोजीशन में हमने क्या डाला, वैल्यू डाला, तो ये दोनों वैल्यू इसमें असाइन हो जाएगा। ये हुआ static, static type of initialization, यानी जब हम प्रोग्राम लिख रहे हैं उसी वक्त डाल रहे हैं। और हम साथ ही साथ इसको क्या कर सकते हैं, डायनेमिक, जब हम प्रोग्राम रन करेंगे उस वक्त भी हम array में वैल्यू डाल सकते हैं, तो वो हो गया रन टाइम वैल्यू इनिशियलाइजेशन, ठीक है। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा कि array का जो इनिशियलाइजेशन होता है उसका तीसरा तरीका जो होगा वो क्या होगा। जैसे हमने, हमने यहाँ पे लिखा अनदर वे फॉर इनिशियलाइजेशन, जैसे आप देखिए यहाँ पे टाइप array का नाम equal to curly bracket braces हमने लिखा लिस्ट ऑफ वैल्यूज, ऐसे भी लिख सकते हैं। एग्जाम्पल देखिए आप, नंबर स्क्वायर ब्रैकेट और कर्ली ब्रेसेस के अंदर हमने क्या दिया फाइव टेन। यहाँ देखिए हमने यहाँ पे साइज को डिफाइन नहीं किया, ये कंपाइलर ऑटोमेटिकली साइज को डिफाइन कर लेगा, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे, अच्छा ये समझ गए आप, इसको ऐसे भी हम डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। एक यहाँ पे देखिए हम array को कॉपी कैसे करते हैं। यहाँ पे हमने लिया इंट ए, ए आपका array है और यहाँ पे हमने तीन वैल्यू डाला two comma four comma ten, याद रहे यहाँ कॉमा से ही होगा वैल्यू, ठीक है।
उसके बाद हमने एक और array लिया ब्लैंक array बी और फिर हमने b equal to A that means A का जो भी वैल्यू किसमें चला गया? ए का जो वैल्यू होगा वो बी में आ गया, ठीक है ना? बी में आ गया। तो इस तरीके से array को हम एक का वैल्यू दूसरे array में डाल सकते हैं और array का हमने देखा क्रिएशन और इसका हमने डिक्लेरेशन और फिर इनिशियलाइजेशन हमने देखा। इसके साथ array के जो एग्जाम्पल्स होंगे वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में दिखाऊँगा और साथ ही साथ जो टू डायमेंशन array है उसको भी मैं नेक्स्ट लेक्चर में दिखाऊँगा, ठीक है? तब तक के लिए आप इसको पढ़िए और इसको इम्प्लीमेंट कीजिए प्रोग्राम के साथ। Thank you very much.